Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? सो, आज ये मैंने मेकअप लुक कैसे क्रिएट किया था तो चलिए देखते हैं। बहुत ही इजी था तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करूँ। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो, मैंने लगा लिया है फ़र्स्ट ऑफ़ टोनर, कोई भी हो, ये विटामिन सी का है तो गुड वाइब्स का है, आप कोई भी लगा लीजिए। ऐसा मैं कुछ इस वीडियो में मेकअप प्रोडक्ट के बारे में नहीं, क्योंकि मुझे लेट भी हो रहा था पूजा के लिए। सो, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं आपको एक एक प्रोडक्ट की डिटेल बताऊँ। आपके पास जो भी है, फिर लगा लिया मैंने मॉइस्चराइज़र, अच्छे से लगा लिया। मॉइस्चराइज़र बहुत ज़रूरी है और सनस्क्रीन की ज़रूरत नहीं, क्योंकि रात के टाइम का मतलब शाम को आप वीडियो बना रहे हो तो वैसे मुझे लगता नहीं कि ज़रूरत है। बाकी आपको जैसा ठीक लगे। फिर मैंने लगाया एंड then ये सीरम है गुड वाइब्स का और रोज़ हिप सीरम। सो मैंने वो लगा लिया। इसको लगा के थोड़ा सा हल्का सा मसाज कर लें एंड then इसके बाद लगाना है प्राइमर। जब प्राइमर लगाने की बारी आई तो किसी का कॉल आ गया था, मैंने स्टार्ट किया तो मैंने देखा कि मैंने प्राइमर लगा लिया था और वीडियो स्टार्ट ही नहीं थी। तो ये आप प्राइमर ज़रूर लगा लीजिएगा, वो पार्ट रह गया मिसिंग इसमें। देन मैं लगा रही हूँ कंसीलर। अगर ज़्यादा स्पोर्ट्स है तो आप कलर करेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं, तो मेरा कंसीलर से ही काम चल जाता है। तो मैंने कंसीलर में कलर करेक्टर भी जब मुझे बहुत ज़्यादा वैसा टाइप का मेकअप तो मैं ज़रूर लगा लेती हूँ, पर मुझे नहीं नीड लगी तो मैंने नहीं लगाया। आपको लगती है तो लगा लेना। एंड प्राइमर हाँ ज़रूर लगा लेना। किसी का कॉल आ गया था तो इस चक्कर में मेरा वो वीडियो स्टॉप हुआ, फिर उसके बाद बाद में मैंने देखा। एंड देन ये मैं मेबलिन का फाउंडेशन लगा रही हूँ। आप कोई भी लगा लो जो आपका शेड हो, जो आपको सूट करता हो, जो आपको अच्छा लगता हो, एज यू विश, आपकी चॉइस है। और पता नहीं चेहरा डल लग रहा है नहीं लग रहा है, क्योंकि व्रत है पूरे दिन भूखे प्यासे, फिर सारा काम, तो बहुत फ़र्क पड़ता है इन सब चीज़ों से। और बैंगल देख के आप लोगों को समझ, अब तो आप लोगों ने देख ही लिया करवा चौथ वाले ब्लॉग में मेरा सारा चीज़ की मैंने क्या पहना, और ये लहंगा मैंने बनाया है तो ज़रूर मुझे बताना कि कैसा लगा। एंड देन फाउंडेशन भी मेरा डन हो चुका है। देन कॉम्पैक्ट से मैं इसको सेट कर ले रही हूँ फटाफट। बहुत जल्दी जल्दी मैं मेकअप कर रही थी, लेकिन ऑल ओवर मेरा बहुत अच्छा हो गया था कि जैसे मुझे लुक चाहिए था अपना वो मोस्टली वैसा हो गया था। कुछ और भी सोचा था बट इतना नहीं कर पाई क्योंकि बहुत लेट हो रहा था। देन अब कॉन्टोरिंग कर रही हूँ मैं, ज़रूर कर लेना चाहिए। और जिसका फेस पतला है तो उसको ज़रूरत नहीं, जहाँ जहाँ कॉन्टोरिंग करना होता है आपको पता है कैसे। आ, मैं ब्रश से भी कर लेती हूँ, ब्यूटी ब्लेंडर से, आपको जिससे कंफर्ट लगे आप उसी से हिसाब से कर लीजिए। ज़रूरी इससे आपका फेस थोड़ा शार्प दिखता है, पता नहीं दिखता है या नहीं दिखता, आपको लगता है, मुझे लगता तो है थोड़ा बहुत फ़र्क तो पड़ता ही पड़ता है आपका फेस, बहुत नहीं तो फिर भी थोड़ा बहुत तो बहुत फ़र्क पड़ता है इन सब चीज़ों से। जाहिर सी बात है अगर कोई प्रोडक्ट चीज़ बनी है और जिस चीज़ के लिए बनी है तो उस पर उसका असर तो ज़रूर। ये थोड़ा सा मैंने ट्रांसलूसेंट पाउडर थोड़ा सा वो शेप और शार्प लगे ना, इस वजह से ये चीज़ मैंने बहुत सारी ट्रिक देखी वीडियोज़ में, मैं भी उटपटांग करती रहती हूँ तो शायद अच्छा। लेकिन ये करने के बाद ना सही में थोड़ा सा फेस ना शार्प देखो, ये देखो लग रहा है ना एक अलग सा लगता ही लगता है। सो, मैंने हल्के हल्के हाथों से लगा लिया एंड देन थोड़ा सा आँखों के नीचे भी लगा लिया। वैसे सेट कर रखा था बट मुझे लग रहा था कि हल्का हल्का मैं थोड़ा सा और सेट कर दूँ, थोड़ा सा लंबे टाइम तक होता है क्योंकि पूजा करने के बाद भी चांद का वेट करना था। देन मैंने उसके बाद लगा लिया ब्लश।
ब्लश भी बहुत ज़रूरी है, आप लोगों को पता है। ब्लश के बिना कहाँ मज़ा, ब्लश, हाईलाइटर, इन सब के बिना तो कहाँ ही आपका मेकअप फुल होने वाला है। एंड then उसके बाद फिर मैंने लगाया हाइलाइटर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी चिक्स तो प्यारे प्यारे लगने ही चाहिए। एंड then uh, बस इंतज़ार होता था जल्दी से मेकअप करूँ देन उसके बाद फिर पूजा एंड then फिर चाँद का इंतज़ार। आपकी वैसे चाँद ने परेशान नहीं किया टाइम से निकल गया था, ये बात तो है। एंड uh, जो पॉइंट्स आपको लगता है हाईलाइट करने आप उसको कर लीजिए। थोड़ा सा फोरहेड पे भी मैंने कर लिया इससे क्या होता है ना अच्छा लगता है जब वो कैमरा पड़ता है। और इस पूली से मैंने आईब्रो सेट कर ली है। एंड then मैं अब इसको फिल करने जा रही हूँ अपने आईब्रो। आप जिससे भी फिल कर पाउडर पेंसिल एंड जिससे भी आपको कंफर्ट लगता है डियर आप लोग उससे कर सकते हैं। और इसको आज हल मतलब आईब्रो सेट करने के लिए थोड़ा आराम आराम से करना पड़ता है, इसमें कोई जल्दबाजी नहीं, फिर वो अच्छा शेप नहीं आता और वो मतलब अच्छे से होती भी नहीं है, जिसकी बहुत अच्छी होगी उसकी तो बात अलग ही है। देखिए, बहुत ज़्यादा मैं ओवर भी नहीं करती क्योंकि मुझे नहीं पसंद है ओवर की, जैसे मेरी है, मैं, मुझे लगता है कि वैसे ही ठीक है हाँ थोड़ा बहुत चेंजेस अच्छा लगता है, बट जैसे बहुत ज़्यादा ओवर लोग कर देते ना, इतनी मोटी मोटी और वो मोटी अच्छी लगती है, बट इतनी भी नहीं कि आप अपने वाली से बहुत ज़्यादा ऊपर चले जाओ, जो आपकी नेचुरल है उससे थोड़ा सा तो चलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा तो बिल्कुल भी मुझे नहीं लगता कि अच्छा लगता है। एंड then ये देखिए आईब्रोज़ कितनी अच्छे से सेट हो गई, मुझे हल्का से आगे से और करना था, सो मैंने कहा थोड़ा सा और कर लूँ तो फिर ज़्यादा अच्छी लगेगी, हल्का हल्का हल्का। सो मैंने इसको स्पूली से वापस से वो किया, थोड़ा सा उठा उठा के, क्योंकि बहुत मोटी तो है नहीं मेरी, ठीक ठीक ही है आईब्रोज़, तो मैंने उसको अच्छे से, आप इसको ऐसे कर सकते हैं। ये देखिए कितनी परफेक्ट बनी है, थोड़ा सा बाहर जा रहा था तो मैंने उसको ठीक कर लिया। एंड then देखो गलतियाँ होती तभी तो गलतियाँ करेंगे तो उसके बाद तभी तो ठीक है। ये देखिए मेरी दोनों आईब्रो कितनी प्यारी हो गई, एकदम नेचुरल लग रही है ना, ऐसा मतलब ओवर नहीं लग रही है। एंड then इसके बाद मैंने लगाया, मैंने लिया ये ब्लू कलर का मेरा लहंगा है, इसी कलर से मेरा पीकॉक, तो मैंने थोड़ा सा मतलब ऐसे ही थोड़ा सा ब्लू कलर ही देना चाहती थी, मैं बहुत ज़्यादा ओवर नहीं करना चाहती थी आंखों का मेकअप, मतलब मुझे ये अच्छा लग रहा था, सो मैंने ब्लू ही सोचा था। पहले तो मैंने कुछ न्यूड शेड टाइप सोचा था, लेकिन फिर मैंने कहा नहीं थोड़ा सा करूँ, ठीक है यार, साल में एक बार ऐसे ये वाला दिन आता है तो वैसे तैयार तो मोस्टली होते रहते क्योंकि वीडियोस भी बनाते फंक्शन, बट ये वाले दिन तो थोड़ा लगता ही है। एंड देन लिया है थोड़ा सा ब्राउन सा शेड, मैं इसको क्रीज लाइन होती वहाँ पे इसको इसके साथ मर्ज करूँगी। फिर मैंने थोड़ा सा ऊपर लगा लिया तो क्योंकि वो अलग सा शेड आ रहा था तो मैंने कहा और अच्छा लग रहा है। देन मैंने थोड़ा सा ना पिंक, बहुत लाइट पिंक शायद है शिमरी शेड, ये मैंने इसके ऊपर आईलिड के ऊपर लगा लिया। ये देखिए मतलब मेकअप ऑल ओवर मेरा बहुत अच्छा हो गया था कि जैसा मुझे चाहिए था और अच्छा भी लगा था। एंड देन मैं इसको अच्छे से थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा लग रहा था मैं इसको थोड़ा लाइट करूँगी तो उससे फिर मतलब सही लुक आ गया था मेरा। मतलब बहुत ज़्यादा मैं नहीं करना चाहती थी क्योंकि बहुत चमकीला चमकीला भी नहीं, थोड़ा वैसे आ, क्या बोलते हैं मतलब थोड़ा सा ऐसे ही रखना चाहते, चमकीला चमकीला नहीं रखना। पहले सोचा था ब्लू शेड उस स्पार्कल वाला नहीं, फिर मैंने कहा नहीं यार बोल्ड लिपस्टिक रेड लगानी है मुझे तो उसके ऊपर ठीक नहीं लगे। देन उसके बाद मैंने ब्राउन पेंसिल लिया एंड लगाया मैंने। आपको लोगों को पता ही मुझे ब्राउन शेड बहुत ज़्यादा पसंद है इसमें आँखों के लिए। सो, मैंने ब्राउन शेड लिया एंड then मैंने उसके लिए ब्लू एंड then इसके बाद मैंने वाटर लाइन पे भी इसको अच्छे से लगा के स्मच कर लिया। क्योंकि जब तक ये करो नहीं और मैंने थोड़ा सा कोने पे भी निकाल दिया फिर मैं उसके बाद ब्रश से ऊपर मैंने थोड़ा सा उसको स्मच कर लिया तो वो एक अलग सा ही है देखिए। जो वो मिल गया ना तो एक शेप अच्छी सी आ गई। आप ये खुद देख लीजिए कितना प्यारा शेप आया था। सो, तभी अच्छा भी लगता है। मुझे सबसे ज़्यादा दिक्कत बस लाइनर लगाने में होती है most of the time. So and then इसके बाद मैं लगाऊँगी हाईलाइटर ब्रो पे। ये ज़रूरी है क्योंकि आप लोगों को पता ही है मोस्टली ज़्यादातर यही चीज़ भूलती हूँ। सो मैंने कहा नहीं मैं पहले लगा लूँ नहीं तो फिर मेरा रह जाएगा मेकअप में। एंड then अच्छे से लगा लीजिए, ज़रूरी है क्योंकि ये दिखता है पार्ट तो ऐसे और हाईलाइट करना ज़रूरी होता है इस पार्ट को, तब अच्छी लगती है आपकी आइज़ तो ज़रूरी होता है। देन उसके बाद आधी चीज़ें मैं इधर उधर क्योंकि मैंने बेड पे फैला रखा था, मुझे ये लेना वो लेना। एंड देन उसके बाद मैं लगाने जा रही हूँ लाइनर और लाइनर लगाने में तो आप लोगों को पता ही मुझे कितनी दिक्कत होती है, एक आँख पे एक अलग लगता है, एक आँख पे अलग लगता है। बट कोशिश करती हूँ काफ़ी हद तक बहुत सही हो गया है, लेकिन फिर भी वो होता है ना कि कहीं ना कहीं इधर मतलब कोई पतला कोई मोटा, किसी का विंग छोटा हो जाता है, किसी का वो होता है, तो ऐसा होता है। इस बार भी हुआ था फिर, लेकिन मैंने उसको करेक्ट कर लिया था बाद में ठीक करके। सो मैंने उसको ठीक किया क्योंकि मुझे लग रहा था कि दोनों में फ़र्क लग रहा है। देन देखो मैं वापस से उसको ठीक कर रही थी, मैं कहा नहीं मैं ठीक तो करके ही रहूँगी, भले थोड़ा सा टाइम लगे। एंड देन फिर इसका थोड़ा सा विंग वो लग रहा था, फिर मैंने इसका विंग ठीक किया, क्योंकि जब तक सही ना हो तो करते रहना चाहिए ना, तभी तो ठीक होगा। एंड देन मेरा लाइनर लग चुका है। एंड उसके बाद अब मैं मस्कारा लगा रही हूँ, जो कि बहुत ज़रूरी। फॉल्सेस मैंने नहीं लगाई क्योंकि मेरा मन बिल्कुल भी नहीं था लगाने का। देन तो आ, क्योंकि अभी थोड़ी देर बाद हटाना ही था, तो मैंने कहा नहीं, फिर आंखें भारी भारी लगती, पहले ही आंखें भारी हो रही थी व्रत की वजह से, सो इसलिए मैंने नहीं लगाया। एंड देन मेरा मस्कारा लग गया। एंड उसके बाद मैं लगाने जा रही हूँ लिपस्टिक। ये स्टिक की की है, रेड कलर की है। इस वीडियो में थोड़ी सी पिंक इसमें नज़र आ रही, पर ये रेड कलर की है। पिंक नज़र आ रही है ना मुझे भी, जब मैं एडिटिंग कर रही थी ना तो मुझे लग रहा था कि इसमें ना पिंक की नज़र, बट ये रेड कलर की थी, प्रॉपर जो रेड होता है तो रेड कलर में थी। तो मैंने, मुझे रेड लगाना ही था, मैंने सोच ही रखा था ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे। एंड बहुत प्यारा शेड था रेड कलर का, ये टमाटो रेड वाला था।
एंड then उसके बाद सामान ना पूरा बेड पे बिखरा हुआ था। एंड then setting spray क्योंकि थोड़ा तो तीन, दो तीन घंटा तो रखना ही रखना है तो ज़रूरी है। बहुत सिंपल हेयर स्टाइल बनाई थी मैंने, बस ऐसे आ, सीधी आ, दो पार्ट करके मतलब एक पार्ट करके बीच में और देन सारे बाल ऐसे किए एंड then उसके बाद मैंने बनाया आर्टिफिशियल ये बन लगाया। थोड़ी सी आज मेरी मांग मुझे लग रहा है टेढ़ी हो गई है। ये वीडियो में देखने के बाद चला पता चला मुझे। वैसे नहीं पता चल रहा था कि टेढ़ी भी है कि नहीं। फिर मैंने इसको अच्छे से पिनअप कर लिया देन उसके बाद मैं आप लोगों को अपना पूरा फाइनल लुक दिखाती हूँ। ये देखिए मेरे डिज़ाइन के हुए लहंगे के बाद ये मेरा फाइनली लुक पूरा। सो, बताना आप लोग कैसा लगा आप लोगों को ये लुक। वैसे तो आप लोगों ने करवा चौथ वाले ब्लॉग में देखा बट आज मैंने सिर्फ यही बताया है कि मैंने कैसे ये मेकअप किया था कैसे क्रिएट किया था ये लुक। सो मैं वो आप लोगों को बताना चाहती थी। और हाँ अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे मेरा चैनल अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय।